नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 12 जनवरी बुधवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान में मंगलवार को कोरोना के छह हज़ार तीन सौ छियासठ नए केस मिले हैं। जयपुर सहित चौदह जिलों में कोरोना के 100 या उससे अधिक केस मिले हैं। वहीं जयपुर में आज केसों में कमी देखने को मिली है। करीब चौदह दिन के बाद आज ऐसा हुआ है जब जयपुर में केस बढ़ने के बजाय कम आए हैं। पिछले 24 घंटे के अंदर जयपुर में आज दो हज़ार एक सौ छियासठ नए केस मिले हैं, जो सोमवार की तुलना में पाँच सौ तिरासी कम हैं। राजस्थान मेडिकल हेल्थ डिपार्टमेंट से जारी रिपोर्ट देखें तो जयपुर के अलावा आज जोधपुर में 711, कोटा में 446, अलवर में 411, उदयपुर में 403, भरतपुर में तीन सौ पैंसठ, बीकानेर में 255, अजमेर में एक सौ पचानवे, सीकर में एक सौ बानवे, बाड़मेर में 124, गंगानगर में 112, सवाई माधोपुर में 114, भीलवाड़ा में 108 और दौसा में 104 केस मिले हैं। केंद्र ने एक बार फिर साल 2020-21 के लिए इनकम टैक्स रिटर्न भरने की समय सीमा को बढ़ा दिया है। पहले टैक्स रिटर्न भरने की आखिरी तारीख 31 दिसंबर 2021 थी, जिसे अब तीन महीने बढ़ाकर 15 मार्च कर दिया है। इसका मतलब है कि टैक्स पेयर मार्च के मध्य तक वर्ष 2021 के इनकम टैक्स रिटर्न दाखिल कर सकते हैं। फाइनेंस मिनिस्ट्री के रेवेन्यू डिपार्टमेंट की ओर से जारी एक बयान के अनुसार मौजूदा कोविड 19 स्थिति के कारण करदाताओं को हो रही कठिनाइयों को देखते हुए समय सीमा बढ़ाई गई है। राजस्थान में उपभोक्ता मामले विभाग के विधिक माप विज्ञान प्रकोष्ठ के शुद्ध के लिए युद्ध अभियान में मंगलवार को एक ही दिन में 110 निरीक्षण कर 50 से अधिक मामले दर्ज किए गए। खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता मामले विभाग के शासन सचिव नवीन जैन ने बताया कि सोमवार को 110 निरीक्षण किए गए और पाई गई अनियमितताओं के अंतर्गत बाट व माप से संबंधित इकतालीस प्रकरण व पैकेज नियमों के तहत 10 प्रकरण दर्ज किए गए। इसके अलावा 45 प्रकरणों में शमन स्वरूप अस्सी हजार रुपए की राशि राजकोष में जमा करवाई गई तथा छह मामलों पर नियमानुसार अग्रिम कार्यवाही की जा रही है। राजस्थान की राजधानी जयपुर में कोविड के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से संक्रमण के लगातार बढ़ते मामलों की रोकथाम एवं बचाव के लिए अतिरिक्त सतर्क सावधान जन अनुशासन के क्रियान्विति हेतु चलाए जाने वाले जन जागरूकता अभियान के निर्देशों के क्रम में जिला प्रशासन द्वारा जन चेतना अभियान चलाया जाएगा। जिला कलेक्टर अंतर सिंह नेहरा ने बताया कि कोविड के बढ़ते संक्रमण को जन जागरूकता के माध्यम से ही रोकथाम एवं बचाव किया जा सकता है। पूर्व में भी कोविड की प्रथम एवं द्वितीय लहर के अंतर्गत जिला प्रशासन द्वारा जन जागरूकता अभियान चलाया गया था। उन्होंने बताया कि कोविड के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के बढ़ते संक्रमण को रोकने के लिए जिला प्रशासन द्वारा जन चेतना अभियान चलाया जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा खादी से निर्मित राष्ट्रीय ध्वज भारतीय तिरंगा आगामी 15 जनवरी को सेना दिवस के अवसर पर जैसलमेर की ऊंची पहाड़ी पर शान से लहराएगा। आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में आयोजित हो रहे अमृत महोत्सव के अंतर्गत इस विश्व के सबसे बड़े राष्ट्रीय ध्वज के स्थापना दिवस की तैयारियां इन दिनों जोरों पर चल रही है। जैसलमेर शहर में आने वाले सैलानी कई किलोमीटर दूर से इस सबसे बड़े राष्ट्रीय ध्वज को देख सकेंगे।
राजस्थान में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने अलवर जिले के तिजारा में राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम के depot manager operation Deepchand Sankhla को आज पाँच हजार रुपये की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार कर लिया। ब्यूरो के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक विजय सिंह ने बताया कि तिजारा रोडवेज डिपो के चालक लक्ष्मण प्रसाद ने परिवाद दिया कि मैनेजर ऑपरेशन दीपचंद सांखला मेडिकल अवकाश को सामान्य छुट्टी में तब्दील करने एवं पसंदीदा रूट पर ड्यूटी को बरकरार रखने के एवज में छह हजार रुपये मांग रहा है। विश्व स्वास्थ्य संगठन तथा संयुक्त राष्ट्र संघ की ओर से कोरोना संक्रमण को महामारी घोषित करने तथा राजस्थान सरकार द्वारा तीसरी लहर में ओमिक्रॉन कोरोना संक्रमण की स्थिति को ध्यान में रखते हुए सोमवार को जैसलमेर नगर परिषद एवं पुलिस की टीम ने शहरी क्षेत्र में भ्रमण किया। इस दौरान उन्होंने नगरवासियों एवं दुकानदारों को कोविड उपयुक्त व्यवहार करने के साथ ही सरकार की ओर से जारी की गई कोविड की नई गाइडलाइन की पालना के संबंध में अवगत कराया। जैसलमेर जिले में विगत कुछ दिनों से प्रदेश में कोविड के लगातार बढ़ते मामलों को देखते हुए गृह विभाग ने रविवार को महामारी सतर्क सावधान जन अनुशासन दिशा निर्देश जारी किए। जिला कलेक्टर आशीष मोदी ने राज्य सरकार की ओर से कोविड के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के संक्रमण की रोकथाम एवं बचाव के लिए जारी की गई नवीन गाइडलाइन के संबंध में जिले वासियों से अपील की है कि वे कोरोना से बचने के लिए गाइडलाइन की सख्ती से पालना करें। कोरोना संक्रमण में निरंतर वृद्धि के मद्देनजर 15 वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चों को घर पर रहकर ही अध्ययन करने की सलाह दी गई है। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने संस्कृत शिक्षा विभाग के अंतर्गत हेड मास्टर पदों पर भर्ती के लिए आयोजित परीक्षा की मॉडल आंसर की जारी कर दी है। उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आंसर की चेक कर सकते हैं एवं डाउनलोड कर सकते हैं। पदों पर भर्ती के लिए परीक्षा 11 अक्टूबर 2021 को आयोजित की गई थी। राजस्थान के भंवर में फंसे राजस्थान में अब ओमिक्रॉन वेरिएंट तेजी से बढ़ रहा है। राजस्थान के चिकित्सा मंत्री परसादी लाल मीणा ने कहा कि राजस्थान में बानवे फीसदी ओमिक्रॉन पॉजिटिव आ रहे हैं। मीणा ने कहा कि राजस्थान सरकार कोरोना की डबल डोज नहीं लगाने वालों को एक फरवरी से दफ्तरों से लेकर सार्वजनिक स्थलों पर प्रवेश नहीं देगी और उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मीणा ने कहा कि राजस्थान में कोरोना मरीजों के लिए बेड समेत अस्पतालों में सभी इंतजाम हैं। चिकित्सा मंत्री परसादी लाल मीणा ने कहा कि राजस्थान सरकार दूसरी लहर की तरह इस बार भी अस्पतालों में कोविड मरीजों का मुफ्त में इलाज करेगी। राजस्थान में प्रिकॉशन डोज लगने की शुरुआत हो चुकी है। सोमवार को अलवर जिले में 375 पॉजिटिव आए थे। इससे पहले दिन तीन संक्रमित आए थे। इसके साथ ही अब जिले में एक हज़ार सात सौ सत्तावन एक्टिव केस हो गए हैं। पिछले छह दिनों में सोलह सौ अस्सी संक्रमित आने का रिकॉर्ड बन गया है। इतना अधिक संक्रमण कोरोना की पहली एवं दूसरी लहर में भी नहीं था। तीसरी लहर में ये राहत है कि संक्रमितों को अस्पताल जाने की नौबत नहीं आ रही। नौ के बराबर अस्पताल में मरीज पहुंचते हैं। ज़्यादातर घरों पर दवा लेकर ठीक हो रहे हैं। राजस्थान में कोरोना जांच के लिए ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में ज़्यादा से ज़्यादा सैंपलिंग और टेस्टिंग के निर्देश दिए गए हैं। चिकित्सा विभाग के प्रमुख शासन सचिव वैभव गालरिया ने प्रदेश के मेडिकल कॉलेजों के प्राचार्य, सीएमएचओ, पीएमओ, माइक्रोबायोलॉजी के नोडल ऑफिसर, ब्लॉक सीएमओ से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक में ये निर्देश दिए। उन्होंने माइक्रोबायोलॉजिस्ट से कहा कि आने वाले दिनों में टेस्टिंग और भी बढ़ सकती है, ऐसे में मैन पावर की कमी नहीं रहने दें।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सपना एक भारत श्रेष्ठ भारत राजधानी जयपुर का एक विद्यालय साकार करता हुआ नजर आ रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार बस्सी स्थित श्री बलराम उच्च माध्यमिक आदर्श विद्या मंदिर में आज 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद जयंती के मौके पर भाषा की कक्षा की शुरुआत होने जा रही है, जहां स्कूल के छात्र अब सिर्फ हिंदी या अंग्रेजी का ही नहीं बल्कि पूरी तेईस भाषाओं का ज्ञान लेंगे। स्कूल का नाम आदर्श विद्या मंदिर है। ये देश का पहला ऐसा अनोखा विद्यालय होगा जिसमें छात्र और छात्राएं तेईस अलग अलग भाषाओं का बोध कर सकेंगे। राजस्थान के चिकित्सा शिक्षा मंत्री परसादी लाल मीणा ने प्रदेश के 16 निर्माणाधीन मेडिकल कॉलेजों का कार्य निर्धारित समयावधि में गुणवत्ता के साथ पूर्ण कराने के निर्देश दिए हैं। मीणा ने मंगलवार को चिकित्सा शिक्षा विभाग की समीक्षा के दौरान ये निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि सभी मेडिकल कॉलेजों का निर्माण कर वर्ष 2023 तक पूर्ण हो जाए ताकि प्रदेश में चिकित्सकों की कमी न रहे। उन्होंने संबंधित मेडिकल कॉलेजों के प्राचार्यों को भी निर्माण कार्य के नियमित मॉनिटरिंग करने के निर्देश दिए। राजस्थान हाईकोर्ट ने तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती 2006 से जुड़े मामलों में याचिकाकर्ता एनटीटी अभ्यर्थियों को राहत दी है। अदालत ने राज्य सरकार को निर्देश दिए कि वो याचिकाकर्ता अभ्यर्थियों को शिक्षक पद पर नियुक्ति दे। इसके अलावा याचिकाकर्ता नियुक्ति के बाद अपने खर्च पर छह माह का ब्रिज करे। यदि वर्तमान में ब्रिज कोर्स की सुविधा नहीं है तो राज्य सरकार इनके लिए अलग से स्पेशल ब्रिज कोर्स करा सकती है या किसी अन्य जगह से कोर्स करवाने की व्यवस्था कर सकती है। अदालत ने अपने आदेश में कहा कि यदि भर्ती में अब कोई पद रिक्त नहीं है तो याचिकाकर्ता क्षतिपूर्ति के लिए दावा पेश कर सकते हैं। जस्टिस एम एम श्रीवास्तव और जस्टिस अनूप कुमार ढंड की खंडपीठ ने ये सुमन कुमारी और अन्य की अपील पर दिए। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।